हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। फाइनली NCHMCT hotel management का रिजल्ट जो है वो आउट हो चुका है। मैंने उस पर वीडियोस जो है वो बना दिए हैं कि आप अपने रिज़ल्ट को कैसे चेक कर सकते हैं और रिज़ल्ट का पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जा कर के हमारे यूट्यूब चैनल पर उस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रिजल्ट में आपका कितना स्कोर आया है, आपका रैंक कितना है, उस रैंक के हिसाब से आपको कौन सा आईएचएम कॉलेज जो है वो मिल सकता है। अगर आपका अच्छा स्कोर नहीं आया है, बहुत ज़्यादा रैंक है, तो आपको किस तरीके से अच्छे से अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन हो सकते हैं, इसके बारे में हम पूरा डिटेल में बताएंगे। और साथ में ये भी बताएंगे कि जो टॉप के कॉलेजेस हैं या जितने भी कॉलेजेस हैं उसका कितने रैंक तक एडमिशन हो सकता है, ये आप कैसे चेक कर सकते हैं अपने फ़ोन या लैपटॉप से। वीडियो पे बने रहिएगा। अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है या यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि काउंसलिंग, एडमिशन और चॉइस फिलिंग से रिलेटेड सारा इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो है हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सबों को मिलता रहेगा। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे काउंसलिंग में, मेडिकल सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है, इस पर भी सारे वीडियोस जो है एक से दो दिनों में हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सबों को अपडेट्स मिल जाएगा। तो बच्चों देख सकते हैं ये एक बच्चा है जिसका रिजल्ट है मिस 800 में 128 नंबर आया है और इसका रैंक जो है वो 9323 है। देख सकते हैं इसका रैंक 9323 है, वो देख सकते हैं 9323 रैंक है, ठीक है। इसका स्कोर है 128। तो आपको कैसे चेक करना है कि आपके रैंक के हिसाब से कौन सा एचएम कॉलेज मिलेगा। लेकिन बच्चों क्या है ना कि 20 से पच्चीस हज़ार अगर आप, आपका रैंक 30 हज़ार के अंदर है तो आपको कॉलेजेस जो है वो मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे एडमिशन लेने के बाद भी कॉलेज छोड़ देते हैं, ठीक है। तीन राउंड चार राउंड की काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग शेड्यूल भी आ गया है, उसके बारे में भी हम इस वीडियो के लास्ट में आप सबों को बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, nchm counselling का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आना होगा। उसके बाद ई सर्विस का एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओ आर सी आर का ऑप्शन जो है वो दिखेगा, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इंतज़ार करना है। तो यहाँ पे देखिए दो सालों का ओपनिंग क्लोजिंग रैंक है बीएससी और एमएससी दोनों के लिए। तो 2022 का आपको देखना है। बच्चों क्या है कि बहुत ज़्यादा डिफर नहीं करेगा पिछले साल से इस बार, ठीक है, क्योंकि ये स्टूडेंट जो है अप्रॉक्स बहुत कम का अंतर है, ठीक है, पिछले साल से थोड़े ज़्यादा स्टूडेंट इस बार हैं। उसके बाद आपको जिस भी कॉलेज का ओपनिंग क्लोजिंग रैंक देखना है कि कितने रैंक तक एडमिशन हुआ है, तो सबसे पहले आपको कर लेना है राउंड 4 सेलेक्ट, क्योंकि राउंड 4 जो है वो लास्ट राउंड होता है, ठीक है। उसके बाद आपको इंस्टीट्यूट जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है कि आपको किस इंस्टीट्यूट का देखना है, ठीक है। तो इंस्टीट्यूट में आप यहाँ पे देखिए मैं कर लेता हूँ आईएचएम पूसा का। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक बार लोड लेता है, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा थोड़ा। उसके बाद कैटेगरी जो है यहाँ पे सारे कैटेगरी में ऑल कैटेगरी आपको करना है।
नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख लीजिए कि राउंड फोर तक जो है वो एडमिशन हुआ है जनरल कैटेगरी का दो सौ बिरासी रैंक तक, ठीक है। वहीं हम एसटी की बात करें तो पचपन सौ बीस रैंक तक एडमिशन हुआ है, ओबीसी का तीन हज़ार बिरानवे रैंक तक एडमिशन हुआ है, एससी कैटेगरी का पच्चीस सौ ग्यारह रैंक तक और जनरल ईडब्ल्यूएस का बत्तीस सौ अंठानवे रैंक तक। इसी तरीके से अगर आप किसी और कॉलेज का देखना चाहते हैं, ठीक है, जैसे कि मैं देखना चाहता हूँ आईएचएम, एक सेकेंड, आईएचएम कोलकाता का मैं देखना चाहता हूँ, तो सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और उसके बाद जो कैटेगरी है उसको ऑल रखने देंगे और यहाँ पे आ जाएंगे। तो देख लीजिए बच्चों, आईएचएम कोलकाता का जो एडमिशन हुआ था वो एससी कैटेगरी का दस हज़ार एक सौ सत्रह रैंक पर, ओबीसी का दस हज़ार दो सौ पंद्रह रैंक पर, ठीक है। बच्चों मेरा दो हज़ार उन्नीस में एडमिशन हुआ था, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस में मेरा रैंक ग्यारह हज़ार के आसपास था, तो मेरा, अ, ओबीसी कैटेगरी से आईएचएम कोलकाता में एडमिशन जो है वो हो गया था, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी आईएचएम जो कॉलेजेस हैं उसके लास्ट राउंड का देख सकते हैं। अगर जो आईएचएम कॉलेज आपको नहीं मिलता है तो आपको राउंड चेंज कर लेना है तीसरे राउंड तक, कि बहुत सारे ऐसे कॉलेजेज फोर राउंड में नहीं थे जिनका जो है सीट फुल हो गया था, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारे राउंड्स को चेक करने हैं और इस तरीके से आप देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए जो कट ऑफ रैंक होगा वो आपका दो हज़ार से पंद्रह सौ से ज़्यादा डिफर नहीं करेगा, मुश्किल से आपका हज़ार, बारह सौ, पाँच सौ, सात सौ रैंक जो है वो डिफर करेगा, ठीक है। जैसे कि देख सकते हैं दस हज़ार कुछ रैंक पर आईएचएम कोलकाता मिला था बीसी कैटेगरी से लास्ट राउंड में, और मेरा ग्यारह सौ पचपन था, तो वही छः से सात सौ रैंक जो है वो डिफर कर रहा था। तो हर साल यही होता है, कभी से चार पाँच सौ नीचे जाएगा, कभी चार पाँच सौ ऊपर आएगा, तो इतना ही डिफर करता है। इस तरीके से आप अपने, अ, नंबर के हिसाब से, रैंक के हिसाब से चेक कर सकते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है। बच्चों एक बात मैं कहना चाहूँगा, आप लोग रैंक बेस्ड काउंसलिंग जरूर करवाइए, क्योंकि क्या होगा कि अगर रैंक बेस्ड काउंसलिंग नहीं करवाते हैं, जैसे तैसे चॉइस फिल कर देते हैं, तो आपको क्या होगा कि अच्छे स्कोर होने के बावजूद भी आपको घटिया से घटिया एचएम कॉलेज जो है वो मिल जाएगा। और क्या होगा कि जब आप सीट अलॉट वहाँ करेंगे, अलॉटमेंट जब आपका होगा उस समय ही आपको बीस हज़ार रुपया पेमेंट करना होगा। तो ऐसे में क्या होता है कि आप सीट जो है वो छोड़ भी नहीं सकते हैं। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, रैंक बेस्ड चॉइस फिलिंग करनी है, ताकि अगर आपको अगर कोई बढ़िया कॉलेज नहीं मिलता है, कोई ख़राब कॉलेज या कोई लो रैंक का कॉलेज भी मिलता है, तो आप अगले राउंड में उसको अपग्रेड कर सकें, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से चॉइस फिल करवाइए। कोई भी काउंसलिंग एडमिशन गाइडेंस लेना है या PAID COUNSELING करवाना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल फॉर्म का लिंक है, WHATSAPP का डिटेल है, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ज्वाइन कीजिए और आप अपने डाउट जो है हमारे एक्सपर्ट के साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, thanks for watching.
वो देख सकते हैं तिरानवे सौ तेईस RANK है, ठीक है। इसका स्कोर है 128। तो आपको कैसे चेक करना है कि आपके RANK के हिसाब से कौन सा IHM college मिलेगा। लेकिन बच्चों क्या है ना कि 20 से पच्चीस हज़ार अगर आप, आपका RANK तीस हज़ार के अंदर है तो आपको कॉलेजेस जो है वो मिल जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे एडमिशन लेने के बाद भी कॉलेज छोड़ देते हैं, ठीक है। तीन राउंड चार राउंड की काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग शेड्यूल भी आ गया है, उसके बारे में भी हम इस वीडियो के लास्ट में आप सबों को बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, NCHM counselling का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आना होगा। उसके बाद ई सर्विस का एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ORCR का ऑप्शन जो है वो दिखेगा, ठीक है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इंतज़ार करना है। तो यहाँ पे देखिए दो सालों का ओपनिंग क्लोजिंग RANK है बीएससी और एमएससी दोनों के लिए। तो 2022 का आपको देखना है। बच्चों क्या है कि बहुत ज़्यादा डिफर नहीं करेगा पिछले साल से इस बार, ठीक है, क्योंकि स्टूडेंट जो है अप्रॉक्स बहुत कम का अंतर है, ठीक है, पिछले साल से थोड़े ज़्यादा स्टूडेंट इस बार हैं। उसके बाद आपको जिस भी कॉलेज का ओपनिंग क्लोजिंग RANK देखना है कि कितने RANK तक एडमिशन हुआ है, तो सबसे पहले आपको कर लेना है राउंड फोर सेलेक्ट, क्योंकि राउंड फोर जो है वो लास्ट राउंड होता है, ठीक है। उसके बाद आपको इंस्टीट्यूट जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है कि आपको किस इंस्टीट्यूट का देखना है, ठीक है। तो इंस्टीट्यूट में आप यहाँ पे देखिए मैं कर लेता हूँ IHM Pusa का। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक बार लोड लेता है, आपको इंतज़ार करना पड़ेगा थोड़ा। उसके बाद कैटेगरी जो है यहाँ पे सारे कैटेगरी में ऑल कैटेगरी आपको करना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख लीजिए कि राउंड फोर तक जो है वो एडमिशन हुआ है जनरल कैटेगरी का दो सौ बिरासी RANK तक, ठीक है। वहीं हम एसटी की बात करें तो पचपन सौ बीस RANK तक एडमिशन हुआ है, ओबीसी का तीन हज़ार बिरानवे RANK तक एडमिशन हुआ है, एससी कैटेगरी का पच्चीस सौ ग्यारह RANK तक और जनरल ईडब्ल्यूएस का बत्तीस सौ अंठानवे RANK तक। इसी तरीके से अगर आप किसी और कॉलेज का देखना चाहते हैं, ठीक है, जैसे कि मैं देखना चाहता हूँ IHM, एक सेकेंड, IHM Kolkata का मैं देखना चाहता हूँ, तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है, और उसके बाद जो कैटेगरी है उसको ऑल रखने देंगे और यहाँ पे आ जाएंगे। तो देख लीजिए बच्चों, IHM Kolkata का जो एडमिशन हुआ था वो एससी कैटेगरी का दस हज़ार एक सौ सत्रह RANK पर, ओबीसी का दस हज़ार दो सौ पंद्रह RANK पर, ठीक है। बच्चों मेरा 2019 में एडमिशन हुआ था, ठीक है, 2019 में मेरा RANK ग्यारह हज़ार के आसपास था, तो मेरा, अ, ओबीसी कैटेगरी से IHM Kolkata में एडमिशन जो है वो हो गया था, ठीक है। तो इस तरीके से आप सभी IHM जो कॉलेजेस हैं उसके लास्ट राउंड का देख सकते हैं। अगर जो IHM college आपको नहीं मिलता है तो आपको राउंड चेंज कर लेना है तीसरे राउंड तक, कि बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस फोर राउंड में नहीं थे जिनका जो है सीट फुल हो गया था, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सारे राउंड्स को चेक करने हैं और इस तरीके से आप देख सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए जो कट ऑफ रैंक होगा वो आपका 2000 से 1500 से ज़्यादा डिफर नहीं करेगा, मुश्किल से आपका 1000, 1200, 500, 700 रैंक जो है वो डिफर करेगा। ठीक है, जैसे कि देख सकते हैं 10000 कुछ रैंक पर IHM Kolkata मिला था बीसी कैटेगरी से लास्ट राउंड में, और मेरा 1155 था, तो वही 6 से 700 रैंक जो है वो डिफर कर रहा था। तो हर साल यही होता है, कभी से 400-500 नीचे जाएगा, कभी 400-500 ऊपर आएगा, तो इतना ही डिफर करता है। इस तरीके से आप अपने नंबर के हिसाब से, रैंक के हिसाब से चेक कर सकते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है। बच्चों एक बात मैं कहना चाहूँगा, आप लोग रैंक बेस्ड काउंसलिंग जरूर करवाइए, क्योंकि क्या होगा कि अगर रैंक बेस्ड काउंसलिंग नहीं करवाते हैं, जैसे तैसे चॉइस फिल कर देते हैं, तो आपको क्या होगा कि अच्छे स्कोर होने के बावजूद भी आपको घटिया से घटिया IHM college जो है वो मिल जाएगा। और क्या होगा कि जब आप सीट अलॉट वहाँ करेंगे, अलॉटमेंट जब आपका होगा उस समय ही आपको बीस हज़ार रुपया पेमेंट करना होगा। तो ऐसे में क्या होता है कि आप सीट जो है वो छोड़ भी नहीं सकते हैं। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, रैंक बेस्ड चॉइस फिलिंग करनी है, ताकि अगर आपको अगर कोई बढ़िया कॉलेज नहीं मिलता है, कोई ख़राब कॉलेज या कोई लो रैंक का कॉलेज भी मिलता है, तो आप अगले राउंड में उसको अपग्रेड कर सकें। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से चॉइस फिल करवाइए। कोई भी काउंसलिंग एडमिशन गाइडेंस लेना है या PAID COUNSELING करवाना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गूगल फॉर्म का लिंक है, WhatsApp का डिटेल है, टेलीग्राम चैनल का लिंक है, ज्वाइन कीजिए और आप अपने डाउट जो है हमारे एक्सपर्ट के साथ शेयर कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।